Hi everyone and welcome back to Dalaral 6.0 Hindi video tutorial और इस वीडियो में study करेंगे 1 to 1 relationship के बारे में और इसके बारे में एक program बनाएंगे ठीक है सबसे पहले हमें कुछ points सिखाता हूँ यह points हैं जो इस वीडियो के अंदर हम cover करेंगे सबसे पहले हमें कि relationships होते क्या है फिर 1 to 1 relationship क्या होता है फिर एक हमें model बनाड़ा एक company table के लिए एक user table के लिए इन दोनों के विचा में relations बनाएंगे टेबल में आपको दिखाऊंगा फिर बात में relationship के लिए code लिखेंगे दोनों दो टेबल में relationships कैसे बना सकते या output चेक करेंगे और यह दो चीज़े मैं अल्रड़ी बना चुका हूँ तो मैं यह दो बनाएंगे बनाऊँगा टाइम सेव करने के लिए controller और router ठीक है यह क्या होता है अगर यह नहीं पता तो आप हमारे पिछली यूडियो देख लीज़ेगा Link description box में दिय हुए मेरे पास एक table है user नाम से और एक company नाम से एक user एक company से जुड़ा हुआ है तो obviously उस company वाले table के अंदर user वाले table की id होगी तो हम user की id से हम company की table का data fetch कर सकते हैं तो इस तरह के से relationship काम करते हैं ठीक है? थोड़ा detail में देखने के लिए हम यह देख सकते है मेरे पास जैसे कि यह company table है और user table है इन ही का हम प्रोग्राम भी बनाएंगे ठीक है अब अनिल सिद्धू के पास एक id है one ठीक है और यह id इस user id यहाँ भी exist करती है company table के अंदर तो मैं इस id के behalf पे इस table से data निकाल सकता हूँ तो इसको relationship कहते हैं ठीक है अब let's say कि एक user एक company से ही connected है तो इसको फिर one to one relationship करते है ठीक है एक user एक से जादा company से related है जैसे कि id2 है यह id Daniel है यह 2 से connected है तो इन दों का relationship बनेगा one to many बनेगा ठीक है और ऐसा भी हो सकते है कि दो user खली एक ही company से हो तो फिर वो many to one to one बनेगा और many to many भी हो सकते है इसके अंदर हम one to one की ही बात करेंगे ठीक है तो हमने relationship क्या होता है यह पढ़ लिया one to one relationship क्या होता है अब हम 2 model बनाते हैं सबसे पहले company के लिए ठीक है तो ठीक है मैं इसको clear करता हूँ सबसे पहले और सबसे पहले मैं model बनाता हूँ php artisan make model user ठीक है यह बनाया यह कहां मिलेगा आपको पता है मैंने पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ रीफ्रेश करोगे तो यह मिलगा आपको ठीक है अब करते है एक model बनाता हूँ यह तो के user वाले table के लिए company वाले table के लिए इसके लिए मैं बनाता हूँ cmp बनाता हूँ जल्दी बन जागा short के लिए यूज करने भी सही रहेगा यह दोनों table बन गई है अब क्या करना है हमें code लिखना है relationship के लिए सबसे पहले user वाली file के लिए code करना पड़ेगा इसमें करना है पड़ेगा मुझे एक function बनाना पड़ेगा ठीक है अचा कर क्या रहे है हम आपको बताता हूँ मैं क्या करना चाहता हूँ कि मैं इस user id के बहाफ पे ठीक है इस table से data get करने कोशिश करूँगा ठीक है ठीक है my cmp और इसके अंदर मैं करता हूँ एक return करता हूँ return में क्या करता हूँ dollar this इसके अंदर लेखूँगा has1 का मतलब क्या हुआ कि 1 to 1 relationship होगा इसका 1 relationship है ठीक है इसके अंदर तीन parameter होते है पहला model का नाम होता है ठीक है model का नाम क्या होगा जो मेरा company वाला model था यह रहा इसका मैंने path दे दिया यह app वाले folder के अंदर exist करता है second क्या होगा second होगी मेरी id इस table के अंदर जो अब user id होगी यह वाली ठीक है यह करेगी user underscore id अब तीसरी क्या होगी कि यह वाली id मेरी user table से कौनसी से match करती है इस table से match करती है तो इसका नाम क्या है id यहाँ प्याद आएगा id ठीक है तो अगर हमको simply बोले ना तो इसको इस तरीके से बोलते है model path model path model path के बाद में होता है चलो ठीक है मैं इसको हलका सा लिखके दिखा रहा हूँ थोड़ा सही रहेगा समझने में foreign key पर फिर होती है local key ठीक है इस तरीके से बनते है तो यह वाला होगा इसके इंदर foreign की कौन से होगी user id और local की कौन से होगी id ठीक है यह जो id है यह इस वाली की id नहीं है यह वाली id है जो इस वाले table की id है ठीक है यह बन गया हम control में जो हमने पहले से बना की रखा हुआ ठीक है मैं users controller के नदर आया इस के नदर मैं यहाँ पर code लेखूँगा अब मैं करूँगा return ठीक है और सबसे पहले मैं use करूँगा उस model को यहाँ पर user का जो app model था user model को लेकिया आता हूँ user अब मैं करूँगा return user मैंने user वाला model इंपोर्ट कर रहा है colon अब आएगा मेरा find method find के नतर पर जिस id का करना चाहता हूँ लेटसे मैं अनिल का करना चाहता हूँ तो इसकी id है 1 अब मैं लगाँगा myCMP ठीक है function नहीं बनाना इसको हमने यहां पर हमारा यह function था पर यहां पर function नहीं बनाना इसको यहां पर as an property ही यूज करना इसको ठीक है अब देखते है कि output आया क्या है यह था तो हाँ इसने बताय कि cmp नाम से कोई table है नहीं क्योंकि जो हमारी यह वाली table है यह company नाम से है और हमने controller बना है cmp नाम से तो हमें यहां पर जाके इसका table का नाम बदाना पड़ाएगा ठीक है तो लिखते हैं हाँ पर protected protected dollar table table का नाम हुआ company ठीक है आब इसको refresh करते है चलना चाहिए ही चल गया आप देख रहे हो इसकंदरी से क्या का बता दिया id बता दी इसने 120 चेश बता दी यह मे多व़ऑ ड़टानीकालके दे दिया इस वाली table का ठीक है इस वाली table का famous data 10 चेहाँ डेक सकते हो this I can pass अब मैं निकालने की है। तो अब देनिल काइड़ा आएट आएगा तो अब देनिल का आएटा आएगा वोता है। इसके ID यहाँ पर दो थी Daniel की और यहाँ पर आके देखा हुने इसकी यहाँ आइडी आ लगी ठीक है अब सुचो कि दो ID क्यों निकाले की थी एक क्यों निकाले की थी यहाँ कि 1-2-1 relationship होता है तो इसका अंतलर भी जो होता है कि एक यूजर एक कंपनी से रेलेटिड होगा है यहाँ पर दो कंपनी है तो उसने क्या करा भी एक को इग्नोर करा दिया अभी के लिए उसको यह चीज समझ में निया रही को यह भी है इसने वस यह 1-2-1 निकाला है ठीक है सो यह है 1-2-1 relationship आगे वाले के अंदर 1-2 man relationship पढ़ेंगे कोई query हो comment box में पूछ सकते हो कोई और issue हो वो भी मुझे पूछ सकते हो कुछ suggestion हो कुछ video चाहिए हो किसी special तो सब कुछ comment में लिख सकते हो ठीक है thanks for watching bye bye